हाँ जी देखो पार्टनरशिप के अंदर क्या है आप लोगों के पार्टनरशिप में कौन कौन से टॉपिक आने वाले हैं वो देख लो पहले तो आप लोग। और आपके जो भी बचे हुए हैं ना, जैसे बिल ऑफ एक्सचेंज थोड़ा बहुत बचा हुआ है और जिसका थोड़ा कुछ भी नहीं हो रखा है वो सब एडजस्ट हो जाएगा, टेंशन मत लो, है ना। हाँ जी, पार्टनरशिप में आपकी क्या क्या आने वाला है वो देख लो, क्या क्या टॉपिक्स हैं जो आपको कवर करने हैं। जॉइंट वेंचर कंसाइनमेंट में कोई हो दिक्कत तो बोल देना, और किसी के अगर मैसेज आ रखे हैं तो मैं आजकल में देख के उसको बता दूंगा, ठीक है। हाँ देखो, एक तो एडमिशन से स्टार्ट करना है, डायरेक्ट कहाँ से स्टार्ट हो रहा है पार्टनरशिप अपना, यहाँ पर एडमिशन से स्टार्ट हो रहा है। एडमिशन है, रिटायरमेंट है, पार्टनर आया, पार्टनर चला गया, पार्टनर की डेथ हो गई, पार्टनरशिप फर्म का डिसोल्यूशन हो गया, मतलब खत्म हो गई पार्टनरशिप फर्म, कोई पार्टनर इंसॉल्वेंट हो गया हो तो उस केस में अकाउंटिंग वगैरह कैसा होगा। फिर अमलगमेशन ऑफ फर्म, दो फर्म मिलकर एक नया क-, फर्म बना रहे हो या कंपनी के अंदर कन्वर्ट हो रहे हो, और conversion of sale of partnership to company, मतलब दो फर्म मिलकर नया फर्म बना रहे हो या फर्म ने अपना बिजनेस कंपनी को सेल आउट कर दिया है। ये सारे टॉपिक अपने को पढ़ने हैं, ठीक है। तो अच्छा खासा कवरेज रहेगा पार्टनरशिप का। एक पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आता है पार्टनरशिप का, एक पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आता है पार्टनरशिप का। और कभी कभार छोटे छोटे क्वेश्चन, दो तीन क्वेश्चन, जैसे एक दो क्वेश्चन आ गए तो ये मान लीजिए बीस नंबर का वेटेज आपके रखता है, बीस नंबर का पार्टनरशिप आपके वेटेज रखता है। हंड्रेड में से ट्वेंटी मार्क्स पार्टनरशिप के हैं। लास्ट दो तीन अटेम्प्ट में आपके ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स का पार्टनरशिप में आया है, बाकी फिफ्टीन मार्क्स का तो आता ही है, ये मान लो फिफ्टीन मार्क्स का तो आता ही है। कुछ एमसीक्यूज वगैरह में पूछ लिया, कुछ फिल इन द ब्लैंक, कोई छोटा सा दो नंबर का क्वेश्चन दे दिया, इस तरीके से करके वो बीस नंबर का बन जाता है, ठीक है। अब अपन लोग स्टार्ट कर रहे हैं बिना टाइम वेस्ट किए, कहाँ से? एडमिशन से। चलो देखो, सब करना है फटाफट फटाफट करना है ना अपने को। एडमिशन, मुझे लगा था इंश्योरेंस क्लेम का आपका वीडियो से हो गया है, और देखो वापस पढ़ा भी नहीं सकता, कुछ लोगों का हो भी चुका था, इसलिए मैंने वापस नहीं उठाया उसको।
सर वीडियोस पूरी नहीं मिली।
कोई बात नहीं, अब देख लेंगे ना, वापस ही करवाना पड़ेगा, करवा दूंगा। अब पार्टनरशिप स्टार्ट कर लिया है तो चालू रहने दो, तुम लोग बोल देते पहले तो वो ऐसे हो जाता।
सर ठीक है लास्ट में करा देना।
हाँ अब लास्ट में हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। करवाना तो सब कुछ ही है देखो, है ना, करवाना सब कुछ ही है, हो जाएगा। एडमिशन ऑफ पार्टनर, फटाफट देखो।
जब एक बिजनेस में नया पार्टनर आता है तो क्या-क्या होता है। पहली बात तो उसको लिया क्यों जाता है नए पार्टनर को, भैया पैसे का जरूरत होगा तो लेके आ जाएंगे। हो सकता है उस बंदे का नाम होगा जिससे अपने को फायदा होगा तो हो जाएगा, हो सकता है उस बंदे के पास दिमाग होगा इसलिए मैंने उसको एज ए पार्टनर अपने पास ले आया। तो रीजन कुछ भी होगा, होगा बेनिफिट वाला ही। अगर मुझे किसी बंदे से कोई फायदा मिल रहा है, मुझे उसकी नीड है, तो मैं उसे अपने पास एज ए पार्टनर इन्वॉल्व करूंगा पार्टनरशिप फर्म में, ठीक है ना। तो पार्टनरशिप फर्म क्या होती है ये सब बातें बताने का जरूरत नहीं है। दो या दो से ज़्यादा लोग मिलकर जब एक काम करने के लिए साथ में होते हैं वो होता है, और उसके लिए नाम दे देते हैं पार्टनरशिप, ठीक है ना। पार्टनरशिप फर्म पार्टनरशिप एक्ट में रजिस्टर्ड होता है, ये सब बताने का जरूरत नहीं है। एग्रीड रेशियो वगैरह ये सब बेसिक अपने है ही नहीं, एक्चुअली एडमिशन से स्टार्ट है अपना क्वेश्चंस वगैरह, ठीक है। तो एडमिशन से अपन भी स्टार्ट करते हैं। पहले अपन लिख लेते हैं इसके अंदर, थोड़ा सा फटाफट लिखो कि आखिर एडमिशन में क्या होता है। हाँ जी लिखिएगा, admission of partner is one of the admission of partner is one of the modes, one of the modes of reconstitution, reconstitution of a partnership firm, of a partnership firm. Under which, under which existing agreement comes to an end, existing agreement comes to an end, existing agreement तो खत्म हो जाता है, and a new one, and a new one comes into existence, and a new one comes into existence. Simple सी कहानी है, नया पार्टनर आएगा तो ऑब्वियसली पार्टनरशिप हम रिकॉन्स्टिट्यूट हो जाएगी, मतलब उसका जो स्ट्रक्चर है वो चेंज हो जाना है। उसमें क्या होगा, पुराना वाला एग्रीमेंट जो पुराने पार्टनर्स के बीच में हो रखा था वो तो खत्म हो जाएगा और नया एग्रीमेंट नए पार्टनर्स के बीच में हो जाएगा। और इसके लिए क्या बनाया जाएगा, a new partnership deed is prepared, a new partnership deed is prepared.
एक नई पार्टनरशिप डीड बनाई जाएगी उन सब के बीच में रिकॉन्स्टिट्यूशंस के लिए। फिर क्या होगा? At the time of admission, at the time of admission होता क्या एडमिशन के टाइम में? द न्यू पार्टनर कुछ लेकर आता है क्या? हाँ जी लेकर आता है। न्यू पार्टनर ब्रिंग्स, क्या लेकर आता है? His share of goodwill, his share of goodwill and capital. नया पार्टनर क्या लेकर आएगा? कैपिटल लेकर आएगा। और क्या लेकर आएगा? फर्म की अपनी एक गुडविल होती है, प्रॉफिट बेसिस पर वो कैलकुलेट किया जाता है, कैपिटल बेसिस पर वो कैपिटल, अ, कैल-, गुडविल कैलकुलेट किया जाता है। आपने पढ़े होंगे average profit method, super profit method, capitalisation method और एन्युटी मेथड। ये आपने मेथड्स पढ़े होंगे। तो इस बेसिस पर आप क्या करते हैं, किसी फर्म का गुडविल कैलकुलेट करते हैं। और जब गुडविल कैलकुलेट करते हैं आप अपने फर्म का, तो जब भी कोई नया पार्टनर आपके पार्टनरशिप फर्म में एंट्री लेता है तो आप क्या करते हैं, उस बंदे से, उस नए बंदे से आप क्या करेंगे, अपनी फर्म की जो गुडविल होगी उसमें उसका जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो उसके हिसाब से हम उससे भी गुडविल का पार्ट मंगवाएंगे। क्यों? क्योंकि वो अब हमारे फ्यूचर प्रॉफिट में से शेयरिंग करेगा। फ्यूचर प्रॉफिट के बेस पे गुडविल का कैलकुलेशन होगा और उन फ्यूचर प्रॉफिट में अब हम क्या देने जा रहे हैं, उस नए पार्टनर को हिस्सा देने जा रहे हैं। भैया तुमको फ्यूचर प्रॉफिट में हिस्सा चाहिए, कोई बात नहीं है, जितना गुडविल बनता है हमारी फर्म का उसमें तुम्हारा जो रेशियो है उसके रिगार्डिंग तुम पैसा लेकर आओगे और वो हमें मिलेगा। क्यों? क्योंकि फ्यूचर प्रॉफिट्स में हम सेक्रीफाइस कर रहे हैं, ओल्ड पार्टनर्स फ्यूचर प्रॉफिट में सेक्रीफाइस कर रहे हैं कि तुम जब आओगे तो उसके रिगार्डिंग जो गुडविल में तुम्हारा हिस्सा बनता है उसका पैसा तुम लेकर आओगे। अच्छा, तुम में से गुडविल का चैप्टर किस किस को नहीं याद है, फटाफट से मैसेज करो। एवरेज प्रॉफिट, सुपर प्रॉफिट वाला वो सब याद नहीं है सर हमको, फटाफट से मैसेज करो। और जिसको याद है वो भी बोल दो, बोलो बोलो। मैसेज आए हैं सर, थोड़ा याद, थोड़ा ही याद है, थोड़ा याद है, नो सर याद नहीं है। तो एक काम करना ना, आप सब लोग ग्रुप में ऐड है ना मेरे, मैं एक लिंक शेयर करूंगा आपसे वैल्यूएशन ऑफ गुडविल का, वैल्यूएशन ऑफ गुडविल का, वो आप देख कर आएंगे, ठीक है। हाँ, जो भी ऐड नहीं है वो मुझे अलग से मैसेज कर दें।
मैं एक लिंक शेयर करूंगा, गुडविल को अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है, वो आप वहां से पढ़ लेना, काम हो जाएगा। हाँ जी, जो भी हो मुझे मैसेज कर दीजिएगा, ठीक है। Now all partner sacrifice a share, क्योंकि वहां मैंने पूरा डेप्थ में पढ़ा रखा है आपको, अगर आपके बीकॉम भी रहेगा तो उसमें भी काम आएगा। All partner sacrifice a share of their profits. All partners क्या करते हैं, अपना प्रॉफिट में हिस्से को शेयर करते हैं, सेक्रीफाइस करते हैं in his favour, new partners के फेवर में। And and all partners sacrifice a share of profit in his favour and this is, ठीक है ना, this he gets a share in the future profit of the firm. ठीक है, इतना ही बहुत है, इतना बहुत है। All partner sacrifice a share of their profit in his favour, his कौन, न्यू पार्टनर्स फेवर, नक्की, इतना बहुत है। चलिए जी, लिख लिया होगा यहां तक तो, ओके जी, डन, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अब देखो जी, नया पार्टनर जब भी आएगा तो सबसे पहली बात, ये ट्वेल्थ का चैप्टर है, है ना, तो सबसे पहली बात तो ये बताओ कि नया पार्टनर जब भी आएगा तो दिमाग में क्या आएगा, भैया नया पार्टनर आएगा तो कुछ उसे हिस्सा देना पड़ेगा, हिस्सा प्रॉफिट में देना पड़ेगा, तो अपना प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। पहले ए और बी पार्टनर थे, अब सी पार्टनर और आ गया, तो ऑब्वियसली प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो तो चेंज होगा। तो हम सबसे पहले बात करते हैं किसके बारे में, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो के बारे में। Calculation of new profit sharing ratio, calculation of new profit sharing ratio, topic लगा दीजिए, calculation of new profit sharing ratio, calculation of new profit sharing ratio. इस पे भी अलग से दो नंबर का क्वेश्चन बनता है, पूछा भी गया है काफी बार। अलग से दो नंबर का क्वेश्चन केवल इस टॉपिक पे पूछ लिया जाता है कि नया पार्टनर आया है, अब बताओ जी उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या होगा। तो आज इस पर प्रैक्टिस करना अपने को फटाफट से। देखो सबसे पहले लिखिएगा कुछ conditions, when only the ratio, when only the ratio of the new partner is given, when only the ratio of the new partner is given, कि वन फोर्थ हिस्से के लिए आया, वन फिफ्थ हिस्से के लिए आया, ये गिवन है in question, in the question, then in absence of, then in absence of any other agreement, और कोई बात नहीं लिखा हुआ है उस क्वेश्चन में, in absence of any other agreement all partners will share remaining profit, remaining profits in old ratio. अब ये क्या लिखवा रहे हो सर? सुनो, जो आप आज तक करते आए हो, कहने का मतलब क्या है, एक एग्जाम्पल से समझो। कहने का मतलब क्या है, एक एग्जाम्पल से समझो। A is to B is to C, A is to B is to C, तीन पार्टनर हैं, उनका रेशियो क्या है, three by six, two by six और वन बाई सिक्स। मतलब three is to one is to, three is to two is to one, simply three is to two is to one. Question लिखवा देते हैं तुमको। D was admitted in the firm, D was admitted in the firm, D को लाया गया है फर्म में as a new partner, as a new partner with one six share, with one sixth share. Calculate new ratio, calculate new profit sharing ratio. कैसे कैलकुलेट करेंगे? अब इसी चीज को मैंने ऊपर लिखवाया था, देखो इसी चीज को मैंने ऊपर लिखवाया था क्या, अब ध्यान से पढ़ा रहा हूं वापस। When only the ratio of new partner is given, क्या गिवन है क्वेश्चन में? Only the ratio of new partner is given in the question, that is नया पार्टनर आ रहा है कितने हिस्से के लिए, वन सिक्स हिस्से के लिए, केवल ये गिवन है। फिर क्या कहा, ऐसे केस में क्या होगा, old partners will share remaining profit, remaining profit को फोकस करना ना, remaining profits in old ratio, in old ratio, old partners remaining profit को ओल्ड रेशियो में शेयर करेंगे। कोई मैसेज आया क्या? हाँ, three two one one, okay.
अच्छा नहीं लग रहा दिशा। हम्म बताओ, ये चीज़ें भी पढ़ानी बहुत इंपॉर्टेंट है इसका मतलब, है ना? हाँ जी, ऐसे केस में करोगे क्या? सब लोग देखना, अगर भूल गए हो कोई बात नहीं, सब लोग देखो। सबसे पहले तो आप लिखना let the total profit, let the total profit be 1। आप मान लीजिए कंपनी का टोटल प्रॉफिट एक रुपए, अब इसमें से नए पार्टनर का हिस्सा कितना है? 1/6, तो share given to D, share given to D कितना? 1/6। नाउ रिमेनिंग शेयर कितना रहेगा? Remaining share, remaining profit share कितना रहा? अगर पूरे एक प्रॉफिट में से 1/6 हिस्सा डी को दे दिया जाएगा, बचेगा कितना? फाइव बाई सिक्स ना। क्या ये सबको कैलकुलेट करना आता है ना? 1 में से वन बाई सिक्स गया, कितना बचेगा? फाइव बाई सिक्स। एक बात बताओ, 1 में से टू बाई सिक्स गया तो मतलब टू बाई सिक्स का मतलब है टोटल 6 पोर्शंस हैं, उसमें से 2 पोर्शंस ये है, टोटल 6 में से 2 पोर्शन ये है, तो बाकी बचे 4 पोर्शन, वो अलग है। 1 माइनस कोई कहे फाइव बाई सिक्स तो कहना भैया 6 में से 5 तो यहाँ पर आ गया, बचा कितना? एक, वन बाई सिक्स। इस तरीके से सब कैलकुलेट किया जाता है, इस तरीके से सब कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है, ओके। फिर मैंने कहा रिमेनिंग प्रॉफिट किस रेशियो में शेयर करेंगे old partners? Remaining profit share करेंगे ओल्ड रेशियो में। हाँ, remaining profit Divyanshu three is to two is to one क्या लिखा था? ये तो ओल्ड रेशियो है, न्यू रेशियो पूछा गया ना। हाँ मनीष सही आंसर, ठीक है। तो रिमेनिंग शेयर है फाइव बाई सिक्स, ये रिमेनिंग शेयर ओल्ड पार्टनर्स किस रेशियो में शेयर करेंगे? ओल्ड रेशियो में। तो फाइव बाई सिक्स कैसे शेयरिंग किया जाएगा? अब न्यू रेशियो कैलकुलेट कीजिए आप। हाँ जी, न्यू रेशियो, न्यू रेशियो कैसे कैलकुलेट किया जाएगा? देखो कौन कौन पार्टनर थे, A B C, A B C और अब डी आ गया है। तो ए क्या होगा? जो बचा हुआ शेयर है ना फाइव बाई सिक्स, जो बचा हुआ शेयर है ना फाइव बाई सिक्स, जो बचा हुआ शेयर है फाइव बाई सिक्स, किसके बाद? डी को वन बाई सिक्स देने के बाद जो फाइव बाई सिक्स बचा, उस फाइव बाई सिक्स को ये तीनों पार्टनर्स रिमेनिंग प्रॉफिट्स को किस रेशियो में शेयर करेंगे? ओल्ड रेशियो में शेयर करेंगे। किस रेशियो में शेयर करेंगे? ओल्ड रेशियो में शेयर करेंगे। ओल्ड रेशियो क्या था इनका? Three by six, two by six और one by six, three is to two is to one, तो three is to two is to one.
Three by six, two by six और वन बाय सिक्स। तो रिमेनिंग रेशियो जो बचा फाइव बाय सिक्स, उसको ये क्या करेंगे ओल्ड पार्टनर्स, ओल्ड रेशियो में शेयर करेंगे। तो अब देखो कितना आया, fifteen by thirty six, ten by thirty six, five by thirty six और वन बाय सिक्स को अगर मैं डिनोमिनेटर थर्टी सिक्स में कन्वर्ट करना चाहूँ तो क्या लिखूंगा? सिंपल देखना, थर्टी सिक्स डिवाइड बाय सिक्स कितना होता है, सिक्स ना, उसको वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स आ जाएगा। तो कहने का मतलब है अगर डिनोमिनेटर को मुझे थर्टी सिक्स में कन्वर्ट करना है, मतलब डिनोमिनेटर को मुझे किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इंटू सिक्स से। तो ऊपर भी किससे मल्टीप्लाई कर दो, इंटू सिक्स से, सिंपल। हाँ जी, तो न्यू रेशियो क्या रहा? ओके पल्लव, शिवानी, हाँ ठीक है। हाँ जी, न्यू रेशियो रहा फिफ्टीन इज टू, लिख लीजिए। हाँ जी, न्यू रेशियो नीचे लिख लेना, A is to B is to C is to D. Check कर लेना भैया, सबका डिनोमिनेटर सेम है ना, thirty six, thirty six, thirty six, सबका सेम है डिनोमिनेटर। तो अपने को क्या करने का, अब अपन ये डायरेक्ट रेशियो fifteen is to ten is to five is to six ऐसा लिख सकते हैं। किसी को कोई दिक्कत हो तो बोलो, कोई ना तिशा। अब मुझे बताओ इस क्वेश्चन में सेक्रीफाइस रेशियो क्या होगा, फटाफट बताओ। सेक्रीफाइस रेशियो इस क्वेश्चन में सेक्रीफाइस रेशियो क्या होगा? सर ओल्ड माइनस नहीं होता है ना सेक्रीफाइस, तो हाँ ओल्ड माइनस नहीं होता है सेक्रीफाइस रेशियो। लेकिन सुनो, कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है ना कि नया पार्टनरशिप इतने हिस्से के लिए आया है और कुछ नहीं लिखा हुआ होता है, तो उस केस में ओल्ड रेशियो ही सेक्रीफाइस रेशियो होता है। उस केस में ओल्ड रेशियो ही सेक्रीफाइस रेशियो होता है, सिंपल याद रख लेना। ऐसे क्वेश्चन में जब केवल नए पार्टनर का शेयरिंग दे रखा हो और कुछ नहीं दे रखा हो, तो सिंपल सा ये मान लेना ओल्ड रेशियो ही सेक्रीफाइस रेशियो होता है। तो लिख लो, in this case, in this type of case, in this type of case, sacrifice ratio is equals to old ratio. Sacrifice ratio is equals to old ratio, that is three is to two is to one. Simple.
याद रख लेना, इस तरह के क्वेश्चंस में जब केवल नए पार्टनर का शेयरिंग दे रखा हो कि वो इतने हिस्से के लिए लाया गया और कुछ नहीं दे रखा हो, तो नए पहले तो प्रोसेसिंग क्या रहेगा कि रिमेनिंग शेयर निकाल लो और वो ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशियो में ही डिस्ट्रीब्यूट कर दो। रिमेनिंग शेयर्स कितना निकाला था अपन ने, फाइव बाय सिक्स, और इसे ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशियो में three is to two is to one में डिवाइड कर दिया गया। ठीक है, बस केवल ये वाला ही तरीका होता है जो अलग होता है, बाकी सब में तो अपन पहले सेक्रीफाइस मेड कैलकुलेट कर लेते हैं और फिर न्यू रेशियो कैलकुलेट कर देते हैं, लेकिन इस वाले तरीके में आपको ऐसा ध्यान में रखना पड़ता है। ठीक है, किसी को डाउट हो तो बोल सकता है। ठीक है जी, नेक्स्ट क्वेश्चन, पहला पढ़ लिया, नाउ सेकंड पॉइंट लिखते हैं। Sometimes, sometimes new partner, sometimes new partner purchases, purchases his shares, purchases his share of profit, purchases his share of profit from the old partners. Equally or in a particular ratio, or in a particular ratio. भैया हमने पिछले वाले से हमें इतना मिला, वन फोर्थ मिला, वन थ्री मिला, इससे इतना वन बाय टू मिला, उससे अपने को वन बाय सिक्स मिला, कंबाइंड करके देख लेते हैं। अच्छा, ओल्ड रेशियो से हमें दोनों से पार्टनर से इक्वली मिला, जो वन फोर्थ हिस्से के लिए मैं आया हूँ वो मुझे ए और बी दोनों से बराबर बराबर मिला। तो ऐसी और लाइंस अगर ऐड हों तो क्या करना चाहिए अपने को? ठीक है, ऐसे और लाइंस अगर ऐड हों तो अपने को क्या करना चाहिए, अपने को न्यू रेशियो कैलकुलेट करना चाहिए। New ratio is equals to old ratio minus sacrifice made. गौर करना जरा, सेक्रीफाइस रेशियो नहीं लिखवाया मैंने, सेक्रीफाइस मेड लिखवाया है। Old ratio minus sacrifice made, not ratio, दोनों में बहुत फर्क होता है। और बच्चा आज कुछ बच्चे तो इसी के अंदर अपना परेशान हुए घूमते रहते हैं, यार ये सेक्रीफाइस रेशियो था, ये सेक्रीफाइस रेशियो था। तो सेक्रीफाइस मेड आपको लेस करना है, old ratio minus sacrifice made. आपके पास पाँच रुपये है, अगर उसमें से एक रुपये किसी को दे देंगे तो माइनस दैट सेक्रीफाइस बचेगा क्या, चार रुपये, दैट इज न्यू, सिंपल। तो याद रखने का जरूरत नहीं, आपके पास पाँच है, माइनस कर दो एक सेक्रीफाइस, बचा कितना, चार। नाउ एग्जाम्पल देखो, एग्जाम्पल।
क्या कह रहे हैं आपसे, लिखिएगा। राम और श्याम दो पार्टनर हैं, sharing profit and losses in the ratio of seven is to twelve divide is to five, seven by twelve is to five by twelve, seven by twelve is to five by twelve, मतलब seven is to five. They admit Gopi, they admit Gopi, Gopi को लेकर आए as a new partner, as a new partner for one six share, for one six share. कहानी यहाँ पे खत्म नहीं हुई है, वरना ये ऊपर वाला केस बन जाता। कहानी आगे है, which acquire equally, which acquire equally from Ram and Shyam, from Ram and Shyam, calculate new ratio, calculate new ratio. चलिए बताएं, ट्राई करें। हाँ जी, calculate new ratio. Three is to two is to one. अच्छा, दिशा ने कहा, देखो करने का तरीका क्या रहेगा, सही है, बट करने का तरीका क्या रहेगा, कभी किसने किया हो, कैसे भी करते हो तुम लोग, सबसे पहले क्या करना, sacrifice made by all partners, ये कैलकुलेट करना, sacrifice made by all partners. बाकी सब रेशियो जो कैलकुलेट करना होता है ना, सबसे पहले सेक्रीफाइस मेड ही कैलकुलेट करते हैं। केवल ऊपर वाले को छोड़ दो, इस वाली चीज को छोड़ दो जहाँ पे सिर्फ इतना सा लिखा रहता है कि इतने हिस्से के लिए नया पार्टनर आया, उसे छोड़ दो। बाकी सब में क्या करना, सबसे पहले सेक्रीफाइस मेड ही कैलकुलेट करना। कितना सेक्रीफाइस किया इन लोगों ने, कहा equally, which acquire equally from Ram and Shyam. कितने हिस्से के लिए आया, वन सिक्स हिस्से के लिए तो आया है, वन सिक्स हिस्से के लिए आया था और उसे इक्वली मिला राम और श्याम से। तो राम और श्याम का सेक्रीफाइस कितना, राम और श्याम।
सेक्रीफाइस कितना किया? वन सिक्स हिस्से के लिए उसको शामिल किया है ना, और इसके लिए इक्वली सेक्रीफाइस किया, इक्वली, तो one by two, one by two, तो वन बाय ट्वेल्व पोर्शन और वन बाय ट्वेल्व पोर्शन इन्होंने सेक्रीफाइस किया है। तुमको पता है सेक्रीफाइस रेशियो क्या हो गया? सेक्रीफाइस रेशियो क्या हुआ? सेक्रीफाइस रेशियो हो गया वन इज टू वन।
One is to one.
हाँ, वन इज टू वन हुआ है। सेक्रीफाइस रेशियो हो गया वन इज टू वन। दोनों में फर्क है देखना अभी। वन इज टू वन को मैं लिखूंगा अगर फ्रैक्शन में तो one by two one by two लिखूंगा, one by two one by two. और सेक्रीफाइस मेड क्या है? One by twelve, one by twelve. Sacrifice made और सेक्रीफाइस रेशियो में बहुत फर्क है। सेक्रीफाइस मेड को हम बोलेंगे one by twelve, one by twelve, और सेक्रीफाइस रेशियो को हम बोलते हैं one by two is to one by two. देखो दोनों में बहुत फर्क है, समझ में आया क्या? इस चीज को ध्यान रखना। इस वन इज टू वन को मैं क्या बोल सकता हूँ? One by two is to one by two बोल सकता हूँ क्या? यस और no? One by two is to one by two बोल सकता हूँ क्या? Sacrifice ratio one is to one को one by two is to one by two, हाँ बोल सकता हूँ। तो अपने को क्या करना है? सेक्रीफाइस रेशियो और सेक्रीफाइस मेड में फर्क समझना है। ये सेक्रीफाइस रेशियो नहीं लेस करना, सेक्रीफाइस मेड लेस करना होता है। Okay, one by twelve, one by twelve less करेंगे न्यू रेशियो के लिए। तो न्यू रेशियो कैसा आएगा? New ratio is equals to Ram, Shyam और आया कौन था? गोपी। राम, ओल्ड रेशियो क्या था राम का? सेवन बाई ट्वेल्व और श्याम का था फाइव बाई ट्वेल्व। इसमें से आपको लेस करना था sacrifice made one by twelve, one by twelve, और गोपी का हिस्सा कितना था? वन बाई सिक्स हिस्से के लिए आया था। लेस करके देखो कितना आ रहा है, seven minus one six by twelve, five minus one four by twelve. क्योंकि दोनों का डिनोमिनेटर सेम था ना, तो मुझे बिल्कुल परेशानी नहीं आया। ट्वेल्व एलसीएम आ गया। एलसीएम जानते हो? लीस्ट कॉमन मल्टीपल। अच्छा, वन बाय सिक्स को भी मुझे ट्वेल्व डिनोमिनेटर में कन्वर्ट करना है, क्या करूं? नीचे दो से मल्टीप्लाई कर दो तो ऊपर भी दो से मल्टीप्लाई कर दो, कितना आएगा?
Two into.
टू बाई ट्वेल्व। तो नया रेशियो क्या बन गया अभी? न्यू रेशियो राम, श्याम और Gopi six is to four is to two, that is three is to two is to one. किसी को दिक्कत है तो बोलो। Old ratio minus sacrifice made, new ratio आ गया three is to two is to one. Done. चलिए फिर एक एग्जाम्पल करो।
लिखो, Suresh and Ramesh, Suresh and Ramesh were partners, Suresh and Ramesh were partners in a firm, in a firm sharing profit, sharing profit in five is to three ratio on 1st April 2021. They admitted, they admitted Mahesh as a new partner, as a new partner for one fourth share, for one fourth share on 31st July 2021. Akhilesh was admitted, Akhilesh was admitted as a new partner, as a new partner for 1/6 share which he acquired, which he acquired किससे लिया? Equally, which he acquired equally from Suresh, Ramesh and Mahesh. Calculate new ratio. चलिए जी देखो बताओ कैसा होगा। Calculate new ratio. हाँ जी देखो कैसा आएगा। कौन कौन पार्टनर? पहले सुरेश था और रमेश था, फिर महेश को लाया गया और फिर अखिलेश को लाया गया।
अब तक जो दोनों चीज़ सिखाई गई है उन दोनों को मर्ज करके एक एग्जाम्पल बनाया गया है। हाँ रिया, पहले का पंद्रह, नौ और आठ, जब महेश आया तो आप लिखना ऑन एडमिशन ऑफ, दो पार्ट में क्वेश्चन सॉल्व होगा ये। ऑन एडमिशन ऑफ महेश, पहले महेश के एडमिशन पे बात करना। इसमें सिर्फ इतना सा लिखा हुआ था महेश वन फोर्थ हिस्से के लिए आया, दैट मीन्स वो पहला वाला केस, फर्स्ट केस अपना। On admission of Mahesh, share of Mahesh कितना, share of Mahesh one fourth, remaining share कितना, रिमेनिंग शेयर वन में से वन फोर्थ हटा दीजिए, बाकी बचा three fourth shares. All partners old ratio में शेयर करेंगे इसको। तो new ratio is, new ratio is कौन कौन, सुरेश, रमेश और महेश। सुरेश, रमेश और महेश। महेश तो वन फोर्थ हिस्से के लिए आ ही रहा है। सुरेश और रमेश के पास अब बचा थ्री फोर्थ हिस्सा, जिसे वो ओल्ड रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट कर लेंगे। ओल्ड रेशियो क्या है, फाइव इज टू थ्री, मतलब फाइव बाय एट और थ्री बाय एट कितना हुआ, फिफ्टीन बाय थर्टी टू और नाइन बाय थर्टी टू। और अब मुझे इसको भी थर्टी टू के इक्विवेलेंट बनाना है, तो क्या करूं, इसको आठ से मल्टीप्लाई करता हूं तो इसको भी आठ से करना पड़ेगा, eight by thirty two. New ratio क्या रहेगा, सुरेश, रमेश और महेश अब तक का फिफ्टीन, नाइन और एट। इसे आगे सब डिवाइड नहीं किया जा सकता और, और इजी नहीं बनाया जा सकता। फिफ्टीन, नाइन और एट, ऐसा कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है जिसे अपन इसको डिवाइड कर सकते हैं।
हाँ, अब ऐसे ही क्या कीजिएगा आप, अखिलेश के आने पर इन चारों का बताइएगा फटाफट से मैसेज करके। मैसेज रुक गए तुम्हारे, नहीं आता क्या तुमको? बताओ फटाफट से किस किस को आता है। कर लिया तुम लोगों ने? आंसर तो बता दो। यस सर लिखा तुम लोगों ने, आंसर तो बताया ही नहीं तुमने। हम्म, करते हैं सर, कर रहे हैं सर, ठीक है तिशा। बाकी ने यस क्यों लिखा, भूल गया मैं। हाँ फटाफट आंसर बताओ।
सर कर रहे हैं, एक सेकंड।
क्या शिवानी?
सर कर रहे हैं, बस आने को ही है।
अच्छा अच्छा, आने को आने दो, आने दो।
सर आंसर है
कितना?
190 raise to
हम्म।
65 is to 56 is to 48।
ठीक है जी,
यही आ रहा है सर।
ओके जी, okay Pallav, very good. Shivani and हाँ ठीक है, स्पर्श और जो भी आकाशवाणी हुई थी वो भी ठीक है जी। ऑन एडमिशन ऑफ महेश के बाद ऑन एडमिशन ऑफ अखिलेश, नाम तो सुना ही होगा ना? हाँ देखो, ऑन एडमिशन ऑफ अखिलेश। अब इसमें इस वाले में क्या होगा, अखिलेश को जो इन्वॉल्व किया गया वन सिक्स हिस्से के लिए किया गया, और सिर्फ इतना सा नहीं लिखा कि वन सिक्स के लिए, आगे क्या लिखा, which he acquired equally from Suresh, Ramesh and Mahesh. तो ऐसे केस में पहले सेक्रीफाइस मेड कैलकुलेट करना और फिर न्यू रेशियो कैलकुलेट करना। तो पहले सेक्रीफाइस मेड देख लेते हैं। Sacrifice made by all partners, Sacrifice made by all partners क्या क्या? कौन कौन थे? सुरेश था, रमेश था और महेश था। ये अखिलेश कितने हिस्से के लिए आया? वन सिक्स के लिए और इक्वली मिलेगा। वन सिक्स हिस्सा तीनों से इक्वली तो इस वन सिक्स हिस्से को तीनों में डिवाइड कर दें। वन सिक्स हिस्सा तीनों से इक्वली मतलब वन सिक्स हिस्से को क्या करो, तीनों में डिवाइड कर दो। तो डिवाइड बाय थ्री कर दो, सिंपल। तो डिवाइड बाय थ्री करने के लिए हम क्या कर रहे हैं? इंटू वन बाय थ्री कर रहे हैं। डिवाइड बाय थ्री करने के लिए, तीनों में डिवाइड करने के लिए हम क्या कर रहे हैं? डिवाइड बाय थ्री ना करके इंटू वन बाय थ्री कर रहे हैं। कितना आएगा? One by eighteen, one by eighteen और one by eighteen. Sacrifice made. उसके बाद क्या करना अभी? न्यू रेशियो ना, न्यू रेशियो कैलकुलेट करते हैं। न्यू रेशियो कैसे आएगा? सुरेश, रमेश, महेश और अखिलेश। हाँ जी, old ratio minus old ratio क्या था इनका? अभी अभी जो आपने कैलकुलेट किया था फिफ्टीन नाइन और एट, फिफ्टीन नाइन और एट, तो फिफ्टीन नाइन और एट डिवाइड बाय क्या? थर्टी टू, थर्टी टू और थर्टी टू। ये कैसे आ गया सर? फिफ्टीन नाइन और एट का टोटल लगा लो, ठीक है, fifteen by thirty eight, nine by thirty, sorry thirty two, eight by thirty two. Old ratio में से क्या लेस किया जाएगा? Sacrifice made one by eighteen, one by eighteen और वन बाय एटीन। और अखिलेश आया था नए हिस्से के लिए, कितने के लिए? वन बाय सिक्स के लिए ना, तो अखिलेश के आगे लिख देते हैं वन बाय सिक्स। अच्छा मुझे एक बात बताओ, एक बात बताओ, ये एलसीएम लेके सॉल्व होता है ना, तो ये एलसीएम कैसे लिया जाएगा? आपने कितना एलसीएम लिया था इनके लिए? थर्टी टू और एटीन के लिए एलसीएम कितना लिया?
Sir two eighty eight आया था।
Two eighty eight.
288। कैसे कैलकुलेट किया शिवानी?
सर थर्टी टू और एटीन का जितने भी वैसे जैसे करते हैं एलसीएम वैसे ही लीस्ट कॉमन फैक्टर निकाल के।
अच्छा ऐसा, ये थर्टी टू लिखा, ये एटीन लिखा, फिर ऐसा, अच्छा फिर टू से किया डिवाइड, ये सोलह और ये नौ, फिर अगेन टू से किया, ये आठ, ये नौ, ऐसा,
हाँ ऐसे। यस सर ऐसे ही।
ओके, फिर ऐसा, ये दो, ये नौ, फिर तीन से किया तो ये दो और ये तीन, फिर इन सबको मल्टीप्लाई कर दिया, two into two into two into two into three into two into three, right.
ऐसा ही हुआ ना, जब तक डिवाइड कर सकते थे, टू इंटू हाँ टू
यस सर ऐसे ही है। सर इसमें अ, ये टू फिर से आएगा ये और थ्री दो बार आएगा।
हाँ हाँ कोई बात नहीं, अभी देखता हूँ। Two into two into two into two into three into two into three, two eighty eight, इन सबको मल्टीप्लाई कर दिया।
Sir directly thirty two into eighteen भी तो कर सकते थे।
Two into two into two into two into three into two into three, ठीक है ना, ये सब अपन ने कर दिया।
थर्टी टू इंटू एटीन भी तो कर सकते हैं।
एक सेकेंड, हाँ अब बताओ क्या बोल रहे हो, कौन बोल रहा है direct direct?
Sir thirty two into eighteen भी तो कर सकते हैं।
हाँ थर्टी टू इंटू एटीन भी कर सकते हैं। कितना यार लेकिन तुम्हारे
फाइव सेवेंटी सिक्स
बताओ, ज़्यादा आया कि नहीं आया? चलो खैर कोई बात नहीं। यह है least common multiple, least common multiple निकालने का टेक्निक, ठीक है ना। दोनों वैल्यूज लिख दीजिए और फिर क्या, दोनों तीनों जितने भी हो वो सब दो दो तीन तीन इन सबसे आप डिवाइड करते चलिए सब चीज़ों को। और लास्ट में अब दो और तीन को आपको वापस अलग अलग से वापस एक एक लाने तक जरूरत नहीं है कि वापस यहाँ पे आप दो लिखो और तीन लिखो फिर एक एक तक लेकर आओ, ऐसा जरूरत नहीं है। लास्ट में दो तीन आया बच गया। अरे अपने को इतना नहीं करना रे, अपने को इतना नहीं करना, अपने को क्या करना, सुनो जैसे आकाशवाणी हुई अभी कि सर इनको मल्टीप्लाई कर दो थर्टीन टू इंटू एटीन, कितना है आपके फाइव सेवेंटी सिक्स आया। सर टू एटी एट ना लेकर कितना आया था तुम लोगों के टू एटी एट ना, तो कहा sir two eighty eight, two eighty eight ना लेकर एक काम कीजिएगा फाइव सेवेंटी सिक्स भी तो ले सकते हैं डायरेक्ट थर्टी टू इंटू एटीन, काम जल्दी हो जाएगा। फिर फाइव सेवेंटी सिक्स ले लो, एटीन को पंद्रह से मल्टीप्लाई कर दो, थर्टी टू को इससे मल्टीप्लाई कर दो, कैलकुलेटर तो है अपने पास। मैंने कहा हाँ है। एक दूसरा काम अपने को अगर टू एटी एट ही निकालना हो तो शॉर्ट ट्रिक क्या रहेगा, सुनो इसका शॉर्ट ट्रिक क्या रहेगा। अपन एक काम ऐसा कर सकते हैं कि थर्टी टू इंटू एटीन किया आप लोगों ने कैलकुलेटर पे, कितना आया थर्टी टू इंटू एटीन, आपके पास आ गया फाइव सेवेंटी सिक्स। अब आपको क्या ये शो हो रहा है कि थर्टी टू और एटीन में हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कौन सा है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, क्या ये दोनों दो से डिवाइड हो सकते हैं?
यस सर
थर्टी टू और एटीन दो से डिवाइड होगा, कैसे पता चलेगा सर?
yes sir
लास्ट में डिजिट के, जैसे थर्टी टू है या एटीन है, इसका जो फर्स्ट डिजिट है राइट साइड में फर्स्ट यूनिट दो और आठ है, तो ऐसा कोई भी नंबर जो जिसके लास्ट में जीरो दो चार छः आठ हो वो दो से पूरा डिवाइड होता है, पता होगा तुमको।
यस सर होता है।
तीन वाला कैसे होता है? तीन वाला तीन से डिवाइड होता है कि नहीं होता?
यस सर या तीन तीन के टेबल में जो आते हैं।
तीन की टेबल में जो आते हैं वरना
sir सम तीन का सम है ना थ्री से मल्टीपल होना चाहिए।
नौ।
हाँ इन डिजिट का जो सम है वो क्या होना चाहिए, थ्री के मल्टीपल में होना चाहिए।
जैसे थ्री प्लस टू कितना होता है? फाइव ये थ्री के मल्टीपल में नहीं आता। एट प्लस वन नाइन ये थ्री के मल्टीपल में आता है बट थ्री और टू तो नहीं आता ना। तो अपने को क्या मिला? दो मिल गया। तीन नहीं था, कोई बात नहीं है। एक काम करो, वापस सुनना। दो से तो दोनों डिवाइड है ना, thirty two divide by two, sixteen और एटीन डिवाइड बाई टू कितना? नाइन। तो आप क्या करना, थर्टी टू और जब एटीन को मल्टीप्लाई करो तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर से डिवाइड कर देना टू से। हाईएस्ट कॉमन फैक्टर से डिवाइड कर दो। इवन जितना कर सकते हो तो उतना तो करो। हाईएस्ट कॉमन फैक्टर से डिवाइड करके कितना आ जाएगा अपने आप, आपके पास? टू एटी एट आ जाएगा। ये शॉर्ट ट्रिक हो गया। थर्टी टू इंटू एटीन किया और हाईएस्ट कॉमन फैक्टर से आप डिवाइड कर दो, आपका एलसीएम आ जाएगा। ठीक है? अब समझ में आया हो तो यस बोलने का फटाफट से। हाँ जी, अब 288 ले लो। 288 तो बड़ा इजी हो जाता है। दोनों को मल्टीप्लाई किया और हाईएस्ट कॉमन फैक्टर से डिवाइड कर दिया, फटाफट एलसीएम आ जाता है, टेंशन ही नहीं। हाँ जी, ओके। नाउ अब 288 में देख लो कैसे करोगे। पहले 288 डिवाइडेड बाय 32, 9 आया इंटू 15, इट इज 135। किसी को नहीं आता हो तो ये भी बता देना। फिर 288 डिवाइडेड बाय 18 इंटू 1, ये आ जाएगा 16। फिर 288 डिवाइडेड बाय 32, आपको पता था कितना आया था, 9 आया था, तो 9 इंटू नाइन एटी वन। अब आपको पता है 16 आया है तो माइनस सिक्सटीन। फिर उसके बाद आपको पता था अगेन 288 डिवाइड करने पर 32 से 9 आएगा तो 9 इंटू एट सेवेंटी टू, और आपको पता है यहाँ पे 16 था। ठीक है जी, मैसेज आया क्या? हाँ मोहित बता दो, क्या बताऊँ मोहित, अभी बोला ना, देखो कैसे आया। एलसीएम तो लेना आ गया ना 288। फिर मैंने क्या किया मोहित, 288 को 32 से डिवाइड किया, कितना आया 9, और उस 9 को मैंने 15 से मल्टीप्लाई कर दिया तो आ गया 135। और रटना नहीं है मोहित, रटना है ही नहीं। देखो कि अच्छा ये प्रोसेसिंग होता है, ऐसा रटने का कोई ज़रूरत नहीं है। सिंपली मुझे क्या किया, मैंने देख लिया कॉमन, जो आपका लीस्ट कॉमन मल्टीपल है एलसीएम है, वो 288 आया ना, तो 288 आया तो अपने को क्या करना है, मोटिव क्या है, इस 15 बाय 32 को भी क्या करना है मोहित, 288 के डिनोमिनेटर में कन्वर्ट करना है, 15 बाय 32 को भी, और 1 बाय 18 को भी मुझे क्या करना है मोहित, 288 के डिनोमिनेटर में कन्वर्ट करना है फ्रैक्शन में। तो सिंपली इसको जब आप करोगे तो कैसे करोगे, किससे मल्टीप्लाई करूं कि 32 को 288 आ जाए, तो आपके पास आंसर आएगा 9। तो इस 15 को भी 9 से मल्टीप्लाई करके 135 लिख दो। ऐसे ही फिर यहाँ पर देखोगे 18 को 288 में कन्वर्ट करना है, कितना आएगा? 16 से मल्टीप्लाई करूँगा तब आएगा, तो 1 को भी 16 से मल्टीप्लाई कर दो, 16 बाई टू एटी एट, तो बस 135 और 16 आ गया ना, ये ऐसे ही बना है और कुछ नहीं है, और कुछ नहीं है, क्रक्स यही है। चलिए जी, तो फ्रैक्शंस को अपने को दोनों फ्रैक्शंस को 288 डिनोमिनेटर में कन्वर्ट करना था। हाँ जी, कितना आया? 119 बाय 288, 65 बाय 288 और 56 बाय 288 एंड लास्ट वन, इसको भी 288 में कन्वर्ट कर दो, कितना आएगा? 48 डिवाइड बाय 288। तो न्यू रेशियो आप लिख दीजिए एस आर एम और ए, सबका डिनोमिनेटर सेम है ना, तो one one nine is to sixty five is to fifty six is to forty eight, नक्की हो गया आंसर। चलिए जी डन। तो आज के लिए बस इतना ही।